हेलो गुर्मोंग क्लास सेकेंड हाव आई यू कैसे हो बच्चों वर्क कर रहे हो ना आप लोग तो चलिए आज हम मैट्स की वर्क बुक निकालेंगे और इसमें पहले फील करेंगे फिर कॉपी में क्या करना है मैं आपको बताऊंगी चाट जो लास्ट वीडियो था उसमें मैंने कुछ आपको expanded form और standard form सब कुछ करवायता है ना बुक में भी फिल करवायता place value face value और घर से भी कुछ वर्क दिया था आप लोगों ने किया होगा अब जो इस वीडियो है उसमें क्या करेंगे comparing and forming numbers numbers नए numbers digit का यूज़ करके किस तरह से बनेंगे comparing यह आप लोग class UK जिसे आप लोग पढ़ते आ रहे हो तो आप सभी को पता है कि comparing याने छोटा number कौन सा होता है बड़ा number कौन सा होता है numbers किस तरह से बनते हैं है ना digit का यूज़ करके और ascending descending यह सब चीजे मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी तो बच्चो सबसे पहले आप pencil eraser निकालिए और book page number 15 okay सबसे पहले book निकालिए page number 15 open कीजिए pencil eraser लई के साथ में बेटिए आप लोग ने सबने निकाल ली होगी तो देखिए अब आपको क्या करना है exercise number 1c जो आपकी exercise यह वो कौन सी है 1c है वो आपक क्योंकि आप लोगों ने जो यहाँ पर counting लिखी थी ना उसी base पर यहाँ पर जो आपने counting लिखी थी 101 से लेके 1000 तक उसी में से numbers का use करके आपको before, after और between यह आपको numbers क्या करने है फिल करने है ठीक है बच्चो अब देखो exercise number 1c में क्या है question number 1 write the numbers that comes just after the given number आपको कुछ numbers दिये है उसके just after उसके बाद वाला जो number आएगा वो आपको यहाँ पर फिल करना है देखिए 209 209 के बाद क्याएगा 9 के बाद क्याएगा 10 तो क्याएगा 209 के बाद क्याएगा 210 लिखो बच्चो 210 बुक में फिल करो मेरे साथ साथ आप लोग क्याएगा 210 कर लिया फिल ओके दिन BP क्या है 536 536 के बाद क्याएगा 537 36 के बाद क्याएगा 37 तो आप लोग लिखो 537 536 के बाद क्याएगा 537 CP के 311 11 के बाद क्या आता है 12 तो यहाँ 311 के बाद क्याएगा 312 लिखो बच्चो 312 312 311 के बाद 312 आता है अब क्या है 555 555 के बाद क्या आता है 56 तो आप लोग क्या लिखोगे 556 556 556 555 के बाद क्या आएगा 556 ओके देन नेक्स क्या है 812 12 के बाद क्या आता है 13 तो आप लोग क्या लिखोगे 813 813 813 812 के बाद क्या है यह गा 813 then next f में क्या दिया है 944 44 के बाद क्या आएगा 945 945 क्या लिखोगे 945 okay then next question number 2 क्या आपका feel हो गया 1 feel हो गया आप number 2 में क्या है write the numbers that comes just before the given numbers आपको क्या लिखना है जो numbers दिये उनसे पहले क्या आता है है ना जो पहले number आएगा उसके बाद ये number दिया हुआ है आप पहले क्या आता है A में क्या दिया है 500 500 से पहले क्या आता है 499 499 के बाद क्या आता है 500 तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हम 499 लिख लिखेंगे हम 680, 80 से पहले क्या आता है 79, 80 से पहले क्या आता है 79 तो क्या लिखेंगे हम 680 से पहले आएगा 679, क्या आएगा 679 लिख लिखेंगे देन, C में क्या है, 710, 10 से पहले क्या हैगा, 9, तो क्या हैगा, 710 से पहले, 709, 709, लिख लिए बच्चों, अब देखिए, D पे क्या है, 315, 315, 315, 315 से पहले क्या हैगा, 314, आपको बैकवर्ड काउंटिंग आती है न, तो बैकवर्ड जाना है, 15, 14, 13, इस तरह से, 15 किसे पहले क्या हैगा, 14, तो 300, 14, 314, इस न, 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 पे क्या है, 881, 881 से पहले क्या हैगा, 881 से पहले, 880, 880, लिख लिख बच्चों, 880, ओके, देन, F, 999, 999 से पहले क्या हैगा, 998, 99, 8 आएगा, तो लिख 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 लोगों ने, आपका बीच का जो नमबर है वह आपको लिखना है मतलब counting जिस तरह से होती ही continuous यहाँ क्या है 411, 413 तो बीच में क्या हैगा 411 के बाद क्या आता है 412, 412 411, 412 413 हो गया लिखो यहाँ पर 412 B पर क्या है 574 576 तो बीच में क्या हैगा 575 575 तो क्या हो गया यहाँ पर बीच में 574, 575 576 चलिए अब नेक्स आगे बढ़ते हैं C में क्या दिया है 281, 281 283 बीच में क्या हैगा 282 281 के बाद 283 हो गया ना सही है तो क्या लिखेंगे 282, 282 D में क्या है 615, 617 तो इसका जो बीच का डीचित हो क्या हैगा 15 के बाद 16 तो क्या हैगा 616 616 लिख लिया E में देखो क्या है 702, 704 702 और 704 तो 2 और 4 के बीच की डीचित कौन से होएगी 3 आएगे ना तो क्या लिखेंगे 703 703 Then next 900 902 तो बीच की डीचित क्या हैगी 901 901 तो क्या है 900 901 902 हो गया बच्चो आपने बुक पेज नमबर 15 फिल कर लिया चलिए अब पेज नमबर 16 पे आएगे हम इसमें क्या दिया गया है Cross out the greater number each pair आपके दो-दो pair के क्या करें नमबर दिये गया है उनमें से जो भी नमबर बड़ा होगा उस पे Cross करना है इस तरह से Cross ने Wrong का Sign लगाना है अब यहाँ A पे क्या है 675 655 तो इसमें से बड़ा नमबर कौन सा है जो First डिजिट है वो तो 100th place किसे में और 7 और 5 10th place पे है तो बड़ा कौन सा डिजिट हुआ 675 तो इसके उपर Cross लगाईए बच्चों 675 पे Cross लगाईए लगा लिया आप लोगोंने चलिए अब Next B में क्या दिया है 278, 225 तो इसमें से 278 है उस पे क्या करेंगे हम Cross लगाएंगे क्योंकि 78 बड़ा है जो 100th place पे 2, 2 से में और 10th place पे 7 10th place पे 2 तो 278 बड़ा डिजिट हो गई तो इस पे हम क्या करेंगे Cross का साइन लगाएंगे ओके The Next C 880, 880, 80, 803 तो 800, 800 से में 10th place पे 80, 0 तो बड़ा कौन सा हुआ 800, 80 यह जो डिजिट है यह बड़ी है तो इसके उपर आपको Cross का साइन लगाना है ओके Then D पे क्या है 520, 443 जो 100th place पे 5 है और यहां पे 100th place पे क्या है 4 है तो बड़ा नंबर कौन सा हुआ 5 तो यह 520 क्या है आपका बड़ा नंबर हो गया तो यहां पे क्या करेंगे हम Cross का साइन लगाएंगे ओके यह भी feel कर लिए बच्चों आप लोगों ने तो next 5 नंबर पे क्या है टिक right the smaller number इन इच पे है और आपको कुछ pairs दिये है इसमें आपको क्या करना है जो छोटा नंबर होगा उसके सामने आपको right का निशान लगाना है ओके तो देखो a में क्या है 380 380 and 308 33 से में 10th place पे है 8 10th place पे है 0 तो क्या हैगा 308 क्या है small digit है तो इसके सामने इसके उपर हम क्या करेंगे right का निशान लगाएंगे next क्या है 819 808 इसमें भी 88 से में 10th place पे 1 10th place पे 0 तो यहाँ पे क्या है right का निशान लगाएंगे C में क्या है 725 727 725 और 727 तो यहाँ पे है जो 7 7 7 7 है 2 2 7 है last में 1st place पे 5 1st place पे 7 तो कौन सा डिजिट छोटी हुई 725 कौन सी हुई 725 तो इस पे आप क्या करोगे tick लगाओ right का निशान लगाओगे ok students अब आगे चलिए देखिए 342 350 100 पे पे अगें 33 है 10 पे पे 4 10 पे पे 5 तो small डिजिट कौन सी हो गई 4 होई न तो 342 क्या है small number है तो इस पे हम क्या करेंगे tick करेंगे समझ में आया next question number 6 क्या है fill in the box with the greater than and less than आपको क्या करना है greater than और less than पे क्या करना है आपको जो number greater है तो उस पे आप greater than का sign लगाएंगे और जो less है तो वहाँ भी क्या लगेंगे less than का sign लगाएंगे चलिए ठीके देखिए ये पे क्या है 324 330 अब 324 कम है और 330 के बड़ा number है तो इसलिए क्या आएगा less than का sign आएगा 324 is less than 330 तो less than का sign लगाएंगे बच्चों ये वाला sign होते है less than का ठीके में लगाएं देखिए 444 444 444 444 444 10th place पे भी 100th place पे भी है और 1th place है वहाँ पे क्या है 40 तो बड़ा number कौन सा हुआ 444 तो यहाँ पे क्या आएगा greater than का sign आएगा ठीके ये होता है greater than का sign इस तरह से 444 is greater than 440 greater than का sign लगाएंगे बच्चों अब यह क्या है next 815 820 88 से में 1 और 2 10th place पे 1 है इदर 10th place पे 2 है तो जो 815 है वो small digit है और 820 है वो क्या है बड़ा number है तो less than का sign लगाएंगे तो less than का sign लगा लिया आप लोगों ने तो 815 less than 820 ओके चलिए अब आगे बढ़ते हैं D में कहा है 936 963 99 से मडिजिट है 10th place पे 3 है और 6 3 चोटा है 6 बड़ा है है क्या तो 936 small है और 963 कह है बड़ा number है तो इसलिए क्या लखेंगे 936 is less than 963 यह चोटा number है ना तो इसलिए less than का sign लगा जब स्टार्टिंग में छोटी digit होगी तो less than का sign अगर स्टार्टिंग में बड़ा number है तो greater than का sign आएगा अब देखिए 119 119 और 83 तो 119 के बड़ा number है तो greater than का sign नहींगा ठीक है 119 is greater than 83 then 575 715 5 और 7 100 प्लेस पे 5 है 100 प्लेस पे 7 है तो यह जो 575 क्या है less है कम है 715 से तो यहाँ पे क्या आएगा less than का sign आएगा इस तरह का sign आएगा 575 is less than the 715 हो गया बच्चों फिल कर लिया आप लोगों ने pause करके zoom करके आप अच्छे से देख सकते हो कि मैंने किस तरह से sign फिल किया है then next 7 form the greatest and smallest 3 digit number with given digit आपको कुछ digits दिये गया है कॉमा करके उन numbers का use करके आपको greatest number और smallest number form करना है बनाना है हाँ जब आपका number बनेगा उसमें कॉमा का use नहीं होगा ओके चलिए 514 greatest number याने सबसे बड़ी digit बड़ा number तयार करना है तो 514 में सबसे बड़ा number कुछ सा है 5 उससे छोटा 4 उससे छोटा 1 तो आपका बड़ा number क्या बन गया 541 अब smallest में क्या करना है इससे उल्टा लिखते जाना है 1 चोटा है 4 बीच में आएगा और 5 बड़ा digit है तो क्या बन जाएगा smallest number 145 समझ में आया इनमें कॉमा नहीं लगाना है greatest number में आपको सबसे पहले बड़ा number फिर उससे छोटा फिर छोटा और smallest number में छोटे से बड़ा लिखता जाना है छोटा number फिर बड़ा फिर बड़ा समझ में आया बच्चों चलिए इसी तरह से आगे 7, 6, 5 7 ही आएगा 7 बड़ा number है 6 उससे छोटा 5 उससे और भी छोटा तो आपको बन जाएगा greatest number 765 और smallest क्या करेंगे इसका opposite 5 का 5 6 हा 6 7 का 7 आगया तो 567 next C 2, 4, 3 तो इसमें बड़ा टिशिट कौन सा है 4 कौन सा है 4 उसके बाद 3 फिर उसके बाद 2 तो greatest number क्या बन गया आपका 432 next smallest number क्या होगे इसका opposite करेंगे हम 2 पे लिखेंगे 3 बाद में लिखेंगे 4 last में लिखेंगे तो जो smallest number क्या होगे 234 then next 193 इसमें सबसे बड़ी डिशिट कौन सी है 9 उसके बाद है 3 उसके बाद है 1 तो आपका बड़ा number कौन सा बन गया 931 और इसका opposite क्या लिखेंगे हम 1 चोटा है 3 middle में आएगा और 9 last में आएगा तो smallest number क्या हो गया 139 समझ में आए बच्चों किस तरह से हम greatest number और smallest number बनाएंगे चलिए अब जो question number 8 है arrange the ascending and descending order और यह जो है मैं पहले आपको board पर फिल करके बताऊंगे उसके बाद आपको इस book में फिल करना है और copy में भी करना है ठीके चलिए सबसे पहले तो यह बताए ascending क्या होता है जो ascending number होता है वो ascending क्या होता है ascending means चोटे से बड़ा जो आपका number है कुछ numbers दिये है five numbers दिये गए है आपको उसको क्या करना है चोटी digit से बड़ी digit आपको लिखनी है चोटे number से बड़ा number आपको लिखना है अब a number पर क्या दिये गए आपको five numbers दिये गए है 64 216 178 84 183 अब इसमें कुछ नंबर से वो 2 डिजिट के हैं और कुछ नंबर है वाब 3 डिजिट के हैं तो जो पहले 2 डिजिट के है वो छोटा नंबर हुआ न तो इसलिए अब 2 डिजिट के नंबर कौन सा है 64 और 84, इन दोनों में से सबसे चोटा कौन सा है 6 और 8, दोनों में से चोटा कौन सा है 64, तो हम पहले क्या लिखेंगे 64, देन लिखेंगे हम 84, ठीके, ये दो हो गया हलका सा मिने अंडरलाइन कर दिया कि आप क्यों हो गए उसके बाद 216, 178 183 इसमें सब में क्या है 2 है 1 है 1 है तो सबसे चोटा कुन सा आ गया 1 1 अब इस 1 में भी दोनों से में तो 10th place पे देखे हम 10th place में यहां क्या है 7 है 10th place पे 8 है तो सबसे चोटी डिजिट कौन से हो गई 178 फिर लिकेंगे हम 183 और आपका लास्ट का जो नंबर बज गया वो क्या है 216 तो आपका जो असेंडिंग ओर्डर हो गया है वो क्या हो गया है 64, 84, 178, 183, 216 बच्छों आप लोग बुक में भी फिल कर लीजिए है ठीक है Q8 का आए पहले गुक में फिल कर लीजिए आप लोग मेरे साथ समझ में आया अब इसी तरह इसमें क्या है 756, 733, 185, 873, 753 इसमें जो इसमें सारे क्या है जो नंबर है वो तीन तीन है ना 123, 123, 123, 123, 123, 123, 123, 123, 123 है तो इसमें 2 जिट का कोई नंबर नहीं है अब देखें स्टार्टिंग देखेंगे हम 7, 7, 1, 8, 7 तो सब से स्मॉल कुन सा है 1 तो पहले हम क्या देखेंगे 184 अब इसमें 7, 7, 7, 3 बार है क्या इसके बाद हम क्या करेंगे 7 को छोड़कर हम 10 स्प्लेस पे देखेंगे 5, 3, 5 5, 5 वारी 2 नंबर है 750 पहले तो यह आएगा 5, 5 तो बाद में पहले यह आएगा 733 5 से चुट आए ना यह 3 तो पहले आएगा फिर उसके बाद क्या आएगा 753 फिर आएगा 756 अब लास्ट क्या बच गया आपका 700 sorry 873 समझ में आया पहले आएगा 184 733 753 756 873 ठीक है यह आपका sending order रहे है अब इसमें भी देखे पांच numbers दिये हैं यह सारे तीन तीन डिजिट के हैं फर्स्ट में क्या है 1 4 9 8 3 तो 1 क्या है सब से small तो हम लिकेंगे 178 उसके बाद 1 के बाद कौन सा हो गया आब 4 ए 9 ए 8 ए 3 है तो 3 बाद क्याएगा 1 के बाद में 3 चोटा है यहाँ पर 383 है 3 के बाद क्याएगा 4 तो यह 1 लिकेंगे 438 फिर 8 और 9 बजगया तो small कौन सा है 8 तो हम क्या लिकेंगे 833 कॉमा लास्ट में जो बजगया है वह क्या है आपका 930 समझ में आया तो यह आपका क्या आएगा 178 383 538 833 और 930 ओके चलिए अब नेक्स्ट अब इसमें कहे देखो इसमें 2 रिजिट है एक ही नमबर है 2 रिजिट का ठीके तो वह पहरे लिख लेते हैं अब हो तो वह स्मॉल ही होगा न उसके बाद 1 1 1 1 1 10th place पहे गए 8 9 0 तो कौनसा होगा चोटा 103 उसके बाद अब 8 और 9 8 और 9 में चोटा कौनसा होगया 185 कौनसा होगया 185 उसके बाद 8 के बाद में क्या है यहाँ पे 9 है न तो 190 90 01 तो आपका असेंडिंग ओडर क्या होगया 85 103 185 190 501 यह तो होगया आप असेंडिंग यहाने चोटे से बड़ा अब क्या करना है आपको डिसेंडिंग यहाने बड़े से चोटा इससे आप पोजिट करना है अब इसमें देखिए यह भी 3 डिजिट है इसमें बड़ा नंबर कौन सा है 7 11 8 9 सबसे बड़ा डिजिट कौन सा है 9 तो हम क्या लिखेंगे यहां पे पहले 930 उसके बाद कौन सा है 8 9 के बाद क्या आता है बेकवर काउंटिंग में 8 आता है न तो 850 8 के बाद क्या आता है बेकवर काउंटिंग में 7 तो क्या आएगा 758 अभी यहां पे 6 स्टार्टिं में 100 स्प्लेस पे 6 5, 4, 3, 2 नहीं है क्या आए सिदा 1 1 में भी क्या है 1, 1 8, 8 है क्या 18, 18, 7 हो गई अब टे 1 स्प्लेस पे जाएंगे हम 5 और 3 तो बड़ा कौन सा हो गया 185 तो हम पहले लिखेंगे 185 और उसके बाद लास्ट में क्या बज़ गया 183 तो आपको क्या करना है बड़े से छोटा तो आपका अंसर क्या हो गया 930 850 758 185 183 इसी तरह से आगे करेंगे हम इसमें 8 है 7 है 3 है 1 है 2 है ठीके तो सबसे बड़ा नंबर कौन सा हो गया 8 तो ये लिख लिया उसके बाद 7 785 उसके बाद 3 386 3 के बाद में कौन सा है 2 280 अब क्या लास्ट में बज़ गया 175 तो आपका जो descending order हो गया हो क्या हो गया 811 785 386 280 175 हो गया अब नेक्स आईए नेक्स में क्या है 183 3 5 सबसे भी लास्ट लार्ज नंबर कौन सा है 8 858 उसके बाद 5 है क्या 580 उसके बाद क्या है यह हो गया यह हो गया अब 3 है 3 है सेम है ना दोनों डिजिट तो आगे बाद डिजिट देखेंगे हम यह भी 3 है यहां 5 है तो बड़ा कौन सा हो गया 5 बिग नंबर कौन सा है 5 तो 353 फिर उसके बाद 333 और लास्ट में क्या बच गया आपका 185 तो आपका डिसेंडिंग ओडर हो गया क्या हो गया 858 580 353 333 and 185 इसी तर से आगे करेंगे हम 8 है 3 है 3 है 7 है 8 है 8 है 7 है दो बार आगे 10 स्टेस पे आएंगे हम 3 है 1 है कौन सा बड़ा हो गया 835 फिर उसके बाद 813 इसे के साथ अब यहाँ पे भी क्या है 300 300 सेम है न तो 10 प्लेस पे देखते हम 3 है 5 है तो बड़ी डिजिट कौन से होगे 5 5 बड़ा होता न तो 350 देन 335 सोरी सोरी पहले क्या है गा यहाँ पे 300 बाले से पहले आपको 7 है न यहाँ पी दिया हुआ 835 813 उसके बाद 7 आएगा न 750 फिर लिखेंगे हम 350 और लास्ट मिंचे वह स्मॉल लंबर होगा 335 ठीक है 835 813 750 350 और 335 पहले आपको यह बुक में फिल करना है उसके बाद आपको कोपी में भी करना है यह वर्ग जो मैंने कोशन नमबर 8 और कोशन नमबर 9 है यही आपका हुमवर करेगा कि दू कोशन नमबर 8 और कोशन नमबर 9 इन नोटबूक ओके यही वर्ग आपको कोपी में करना है और जब बुक में फिल करना तो आप कोपी में करोगे जब बिना देखे आप खुद करोगे आपको और समझ में नहीं आ रहा तो बार-बार इस वीडियो को देखे फिर भी समझ नहीं आ रहा तो आप कोई घर में बढ़ा होगा तो उनसे और अच्छे से समझ लीजीगा Parents, I request to you कि प्लीज आपने जो बच्चे हैं उनको corporate करें और हाँ, ये जो page number 17 पे क्या है, mixed review दिया है याने जो आपने जो first video से जो मैंने यहां तक पढ़ाया है उसी के बारे में दिया गया है, तो ये भी बच्चो को book में feel करवाना है page number, question number 1 से 6 तक, ascending, descending यहां पे दिया गया है यहां तक book में बच्चो आप लोगों को feel करना है, आप अपने parents के भाई बेन की help ले सकते है book में भी feel करना है, book में, feel in book page number है आपका, 17, 18, question number 1 से, question number 6 तक, okay students तो इस तरह से आपको यह copy में भी करना है, book में page number 17 पूरा feel करना है, easy है, आपको आराम से अच्छे से आएगा, क्योंकि उन्हें सब कुछ extend कर दिया है आप लोगों को, ठीक है, अच्छे से वर्क करना, copy Wednesday Saturday को स्कूल में submit करवानी है, हमारे इस वीडियो को like जरूर कीजेगा, okay students, bye bye, thank you